ये उसमें हम तीसरा टॉपिक पढ़ेंगे आज। टॉपिक का नाम है मोशन ऑफ द अर्थ. ठीक है, तो तरह तरह के मोशन, मोशन मतलब मूवमेंट, अर्थ की मूवमेंट पढ़ने वाले हैं। चलो देखते हैं। As you know that the earth has two type of motion. Earth हमने पुरानी वाली वीडियो में देखा था कि अर्थ के पास दो टाइप की मोशन होती हैं। क्या क्या नाम है उनका? एक तो होती है रोटेशन, एक होती है रिवॉल्यूशन। पुरानी वाली NCERT याद है, क्लास वन में ही पढ़ा दिया गया था रोटेशन एंड रिवॉल्यूशन के बारे में। तो अर्थ के पास दो मूवमेंट है, रोटेशन एंड रिवॉल्यूशन। अच्छा, ये मूवमेंट दिखती कैसी है, चलो देखते हैं अपन। ये देखो इस डायग्राम में। अब अगर जो अर्थ है, ये अर्थ बनी है, एक तो ये अपने एक्सिस पे घूमती है ऐसे वेस्ट टू ईस्ट में, आपने पता है ना, अर्थ अपने एक्सिस पर वेस्ट टू ईस्ट घूमती है, तो उसको बोलते हैं हम रोटेशन। क्या बोलते हैं? रोटेशन। जो मिटा के मैं एक बार फिर बता देता हूँ, ऐसे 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 घूमेगी, ऐसे ऐसे घूमते हुए आगे बढ़ती है। और दूसरी मूवमेंट होती है कौन सी? रोटेशन। ये ऐसे घूमती आती हुई ऐसे ऐसे घूमती है, ये है हमारा रोटेशन। ठीक है, तो दो मूवमेंट हो गई अर्थ की सूरज के चारों तरफ। एक तो अपने एक्सिस के चारों तरफ रोटेशन होती है और दूसरा रिवॉल्यूशन, सॉरी रिवॉल्यूशन होती है कौन सी मूवमेंट जो सूरज के चारों तरफ होती है। ठीक है, ये वाली। ऐसे ही अर्थ की तरह हर जो प्लेनेट रहते हैं, जुपिटर, जुपिटर भी अपने एक्सिस पे घूमेगा तो वो रोटेशन होगा, सूरज के चारों तरफ घूमेगा तो वो रिवॉल्यूशन होगा। ठीक है, ऐसे ही यूरेनस, ऐसे ही मरकरी, वीनस, सबके सबका ऐसे ही है। ओके, ये हमने बहुत, ये दोनों मूवमेंट बहुत अच्छे से पढ़ ली थी हमने क्लास वन की geography में। तो दो मूवमेंट हो गई अर्थ की। अब यहाँ पे थोड़ा एडवांस पढ़ते हैं। The axis of earth which is an imaginary line. तो पढ़ा था एक्सिस क्या होता है, इमेजनरी लाइन होती है। तो वो क्या है कि अपनी जो प्लेनेट है वो है ना ऑर्बिटल प्लेन। देखो बच्चों, ऑर्बिटल प्लेन क्या होता है, यहाँ पर सूरज के चारों तरफ जिस प्लेन में पृथ्वी घूम रही है उसको बोलते हैं ऑर्बिट प्लेन। ठीक है, तो ऑर्बिट प्लेन 66 डिग्री का डिफरेंस होता है ऑर्बिट प्लेन में और अर्थ के में। कैसे समझेंगे हम इस चीज़ को, इस वाली डायग्राम की मदद से समझेंगे। मान लो अर्थ हमारी ऐसी होती गोल, ठीक है, और यहाँ पर होता सूरज, इसकी किरणें पड़ रही होती ऐसी अर्थ के चारों तरफ। तो इस डायग्राम में कोई टिल्ट नहीं है, लेकिन चूँकि अब हम इस डायग्राम को देखते हैं बहुत अच्छे से, ये वाला डायग्राम देखो, ये हमारा सूरज बना हुआ है यहाँ पे, ये है सूरज, ठीक है। तो एक तो अर्थ का सिंपल प्लेन एक्सिस ये है, ठीक है, ऑर्बिट प्लेन अर्थ का ये है, ये सूरज के चारों तरफ जो ऑर्बिट का प्लेन है वो ये है। लेकिन आप ध्यान से देखो अर्थ ऐसे टिल्ट है, ऐसे में टिल्ट है अर्थ, तो सीधी 90 डिग्री पे नहीं है। ये कितना एंगल बना रही है, 66 डिग्री। ये एंगल कितना है, 66 डिग्री का एंगल बना रही है, ठीक है। मैं मिटा के एक और बात बताऊँ किसके बीच में है ये एंगल। एक तो ये सूरज के सामने वाला बिल्कुल ऑर्बिट प्लेन है, दूसरा ये अर्थ का एक्सिस है, तो ये जो एंगल है वो 66 डिग्री है। तो अर्थ कितनी पे टिल्ट है, 66 डिग्री पर टिल्ट है। यही चीज़ इसमें लिखी हुई है। तो थोड़ा बड़ा करके देखते हैं तो क्या है। The axis of earth which is imaginary line make an angle of 66 degree with its orbital plane, यही समझाया है। The plane formed by orbit is known as orbital plane. Okay, the earth receive light from the sun. देखो ये सूरज बना हुआ है, ये है सूरज, सूरज से किरणें आ रही हैं, ये आ रही हैं अर्थ की तरफ। अर्थ क्या है, जो भी प्लेनेट होते हैं, प्लेनेट की डेफिनेशन यही है कि प्लेनेट के पास खुद का हीट एंड एनर्जी सोर्स नहीं होता है, लाइट का सोर्स नहीं होता है, तो सूरज से मिलती है इसको लाइट, वही इसमें लिखा हुआ है। अब ये क्या है कि अर्थ का शेप कैसा होता है, स्फेरिकल। स्फेरिकल मतलब गोल, बॉल जैसा। तो केवल हाफ इसकी लाइट लेता है सूरज से एक टाइम पर। देखो मेरे पास एक बहुत अच्छा डायग्राम है इसको समझने के लिए। ये देखो, ये आप देख रहे हो, स्फेरिकल शेप के चक्कर में ये यहाँ से अगर, तो यहाँ पर तो नाइट है, N I ji H T, यहाँ पर डे है। तो अर्थ के आधे भाग में तो नाइट है, आधे में डे है। क्यों? क्योंकि स्फेरिकल शेप होता है। यही वाली बात यहाँ पर लिखी हुई है। क्या लिखा हुआ है, the port due to the spherical shape of the earth only half of its get light from the sun. Figure 3.2 में भी दिखाया है। ये देखो, आधे पार्ट में अंधेरा है, नाइट है, और आधे में डे है। The portion facing the sun experience day. ये सूरज की तरफ है तो यहाँ पे दिन है, ये वाले पार्ट में दिन है, ये वाले पूरे पार्ट में दिन है, और इधर पूरे पार्ट में नाइट है। Other half away from the sun experience night. The circle that divide day from night globe is called circle of illumination. हमने अभी नीचे देख चुके हैं सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन। ये देखो, मैं मिटा देता हूँ थोड़ा।
ये बना है अपना सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन। आधे भाग में दिन है, आधे भाग में नाइट है। ओके, तो ये हो गया अपना सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन। इसको मिटा देते हैं। अब देखते हैं कि अब आप देखोगे ये वाला जो सर्कल है does not coincide with the axis. तो सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन है कौन सा वाला, ये, ये तो सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन है, ये आधा इधर बना है, आधा इधर बना है, और ये अर्थ का एक्सिस है। ये दोनों एक जैसी नहीं है। इसमें भी एंगल है ट्वेंटी थ्री डिग्री का। <clears throat> तो इसमें यही समझाया गया है, अभी क्वेश्चन भी आएगा इस चीज़ का। तो circle of illumination does not coincide with the axis of earth. Okay, अब इसमें बताया है the earth takes about twenty four hours to complete one rotation about its axis. अपन ने पता है चौबीस घंटे का दिन रात होती है, तो ट्वेंटी फोर आवर्स लगते हैं पूरे सर्कल लगाने में एक्सिस के चारों तरफ। इसको हम अर्थ डे बोलते हैं। ये अपनी डेली मोशन हो गई अर्थ की। ठीक है, इस वाले डायग्राम को समझते हैं। इसमें ये अर्थ बनी है। ओके, ये तो वर्टिकल लाइन है, ये अपन मेरिडियन बोल रहे थे स्टार्टिंग में इस लाइन को। ये हमारा ऑर्बिटल प्लेन है, ये ऑर्बिटल प्लेन है जिसको हम लैटिट्यूड बोल रहे थे, हॉरिजॉन्टल लाइन बोल रहे थे। तो जो अर्थ का एक्सिस है वो ऐसे है, थोड़ा टिल्ट झुका हुआ। तो इसके बीच में कितना एंगल बन रहा था, सिक्सटी सिक्स डिग्री। ठीक है, और ये यहाँ पे इनने बताया है ये इक्वेटर है, ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है, ये ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न है। सब कुछ हम पहले पढ़ चुके हैं, पुरानी वाली NCERT में बहुत अच्छे से पढ़ाया है मैंने ये सब चीज़ें। ठीक है, अब इसके बाद में अगला क्वेश्चन ये है, क्वेश्चन थ्योरी कि अब इसमें ऐसे बताया है कि बताओ अगर अर्थ रोटेट करना बंद कर दे तो क्या हो जाएगा। देखो बहुत सारी चीज़ें होती हैं, बट अभी अपन क्लास सिक्स में तो अभी अभी अब के लिए अपन जान लेते हैं कि अर्थ अगर रोटेट करना बंद कर दे अपनी एक्सिस पर तो क्या हो जाएगा। तो आधा हिस्सा हमेशा सूरज की तरफ रहेगा तो भयंकर गर्मी पड़ेगी आधे हिस्से में। Continuous warm to the region, बहुत ज़्यादा गर्मी लगेगी क्योंकि नाइट आएगी नहीं, क्योंकि पृथ्वी ने घूमना बंद कर दिया है। और आधे हिस्से में हमेशा बर्फ़ जमी रहेगी क्योंकि सूरज गर्मी देता है, बर्फ़ पिघलाता है। तो आधे हिस्से में हमेशा गर्म गर्मी रहेगी, आधे हिस्से में हमेशा सर्दी रहेगी। वैसे ऐसा होगा नहीं कभी, घबराने की कोई बात नहीं है। और अर्थ की रोटेशन अगर रुक जाए अपनी जगह पे तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं, आगे आने वाली क्लास में देखेंगे। कोरियोलिस फोर्स होते हैं, कई सारे होते हैं।
तो लाइफ इतनी आसान नहीं होगी जितनी हम अपनी तरीके से अभी जी रहे हैं। <clears throat> ठीक है, अब अगली बात है, अच्छा दूसरी मोशन कौन सी है अर्थ की अपनी? एक तो रोटेशन हो गई, दूसरी रिवॉल्यूशन होती है। रिवॉल्यूशन मतलब सूरज के चारों तरफ होने वाली मूवमेंट। ये देखो अर्थ की मूवमेंट होती है, मर्क्यूरी की है, वीनस की है, जुपिटर की है, मार्स की है, तो सब सूरज के चारों तरफ भी घूमते हैं, इसको हम रिवॉल्यूशन बोलते हैं। ओके, तो अर्थ कितना टाइम लेती है पूरे घूमने में? Three sixty five and one fourth day, मतलब तीन सौ पैंसठ दिन और छः घंटे। कितना लेती है? तीन सौ पैंसठ दिन और छः घंटे। तो हम कन्वीनियंस के लिए अपनी कितना मान लेते हैं? तीन सौ पैंसठ दिन, और जबकि जो छः घंटे हैं उनको इग्नोर कर देते हैं आगे के लिए। ठीक है, अब इसमें जो छः घंटे हमने इग्नोर किए थे वो धीरे धीरे जुड़ते जाते हैं। सिक्स और every year added to make one day. ठीक है, चार साल बाद, चार साल बाद आफ्टर फोर इयर्स ये छः छः घंटे मिलकर पूरे चौबीस घंटे हो जाएंगे। तो ये किस में जुड़ेंगे? फरवरी के महीने में। वैसे फरवरी कितने दिनों की होती है? अट्ठाईस दिनों की, लेकिन अब इसमें एक दिन और ऐड हो जाएगा तो फिर फरवरी उनतीस दिनों की हो जाएगी। ऐसे साल को हम लीप ईयर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Leap year. तो लीप ईयर कितने दिनों का हो जाएगा? तीन सौ पैंसठ प्लस वन डे, मतलब, मतलब, मतलब तीन सौ छियासठ दिनों का। तो अब आप पता लगाइए कि अगला लीप ईयर कब आने वाला है। ठीक है, आप अपने पेरेंट्स से पूछिए, पेरेंट्स अगर ये वीडियो देख रहे हैं तो अपने बच्चों को बताएं कि अगला लीप ईयर कब आने वाला है। लीप ईयर में फरवरी उनतीस दिनों की होती है और पूरे साल तीन सौ छियासठ दिनों का होता है, थ्री सिक्सटी सिक्स डेज का। अब इसमें अगली बात है कि फिगर को देखने के बाद, फिगर थ्री पॉइंट थ्री, ये रहा फिगर थ्री पॉइंट थ्री, इसको देखने के बाद हमें पता चलता है कि पृथ्वी गोल गोल एक इलेक्ट्रिकल ऑर्बिट में घूमती है। देखो ये हमने क्लास वन में देख लिया था, NCERT के बहुत अच्छी सी तरीके से डायग्राम से समझा था कि ये सूरज है तो पृथ्वी ऐसे नहीं घूम रही है सूरज के चारों तरफ, ऐसे नहीं, इलेक्ट्रिकल। इलेक्ट्रिकल का मतलब क्या है? ये सूरज है ऐसे, ये डिस्टेंस ज़्यादा होगी, ये डिस्टेंस कम होगी, इसको बोलते हैं इलेप्टिकल। पृथ्वी ऐसे घूम रही है इलेप्टिकल, जैसे ये हमारा सूरज बना हुआ है यहाँ पे, अर्थ ये घूम रही है सूरज के चारों तरफ, तो ये डिस्टेंस ज़्यादा है, ये डिस्टेंस कम है, तो इसको बोलते हैं इलेप्टिकल। ठीक है, अब इसमें कुछ कुछ टर्म दिए हैं, अभी हम उसको समझते हैं। एक जो साल होता है उसको चार भाग में बांटते हैं। समर मतलब गर्मी, विंटर मतलब सर्दी, स्प्रिंग मतलब बसंत की ऋतु, ऑटम मतलब पतझड़ हिंदी में। तो सीजन क्यों बदलते हैं? क्योंकि अर्थ की पोजीशन सूरज के चारों तरफ। अच्छा, पृथ्वी पर दिन और रात क्यों आ रहे थे? क्योंकि पृथ्वी अपने एक्सिस पे घूम रही थी। तो कोई अगर आपसे पूछे कि दिन और रात क्यों आते हैं, रोटेशन की वजह से। मौसम क्यों बदलते हैं? सूरज के चारों तरफ पृथ्वी घूमनी है उस वजह से। कितने टाइप के सीजन होते हैं? चार, समर, विंटर, ऑटम, स्प्रिंग। अब इसमें एक फैक्ट दिया हुआ है, इसको देख लेते हैं, फिर डायग्राम समझेंगे हम। जो हमारे एस्ट्रोनॉमर थे आर्यभट्ट, उन्होंने सबसे पहले बताया था कि जो पृथ्वी है वो गोल होती है, अपने एक्सिस के चारों तरफ घूमती है। उससे पहले भैया पुराने टाइम पे इतनी सारी चीज़ें मानते थे कि पृथ्वी अपनी जगह स्थिर रहती है और सूरज पृथ्वी के चारों तरफ घूमता है। लेकिन हमारे महान एस्ट्रोनॉमर आर्यभट्ट ने बताया नहीं भैया, सूरज अपनी जगह फिक्स रहता है और पृथ्वी चारों तरफ घूमती है। लेकिन पुराने ज़माने के लोग इतनी जल्दी इतनी जल्दी इस सब चीज़ों पे यकीन नहीं करते थे। अभी हम डायग्राम समझते हैं, डायग्राम बहुत ज़रूरी है समझने के लिए, ठीक है। बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं इस डायग्राम से। तो ये अपना सूरज है, ये पृथ्वी चारों इलेप्टिकल। अच्छा एक चीज़ देखो, पृथ्वी थोड़ा टिल्ट है अपनी एक्सिस से। ये देखो, ये आपको टिल्ट दिख रहा है, टिल्ट मतलब झुका हुआ। अगर झुका हुआ नहीं होता तो पृथ्वी कैसी होती? पृथ्वी का एक्सिस ये होता, ये होता, ये होता और ये होता। लेकिन अभी झुकी हुई तो पृथ्वी ऐसे है, ऐसे है, ऐसे है और ऐसे है। तो इसी वजह से अभी देखो कितना बड़ा बदलाव आने वाला है, ठीक है। अब <clears throat> सूरज है, सूरज अगर पृथ्वी अगर सूरज से दूर है तो फिर ऑब्वियसली थोड़ी सी कम आ, दिन और रात अलग अलग होंगे। और अगर पृथ्वी सूरज के बराबर डिस्टेंस पे है तो फिर दिन और रात एक जैसे होते हैं। इसको हम इक्विनॉक्स बोलते हैं। इक्विनॉक्स दो टाइप के होते हैं हमारे। कौन कौन से होते हैं इक्विनॉक्स? एक तो तेईस सितंबर को आता है, इस दिन दिन और रात बराबर होते हैं। एक इक्कीस मार्च को आता है, इस दिन दिन और रात बराबर होते हैं। अब बच्चों अपन इंडिया के एग्जाम्पल से लेकर चलें, क्योंकि ऑब्वियसली हम इंडिया में रहते हैं, हमें इंडिया की एक एक चीज़ पता है कि कब गर्मी आती है, कब सर्दी आती है, कब पतझड़ आता है, कब बसंत आता है, ठीक है। थोड़ा और बड़ा कर लेते हैं। तो नदर्न हेमिस्फीयर मतलब नॉर्थ पोल, नॉर्थ पोल की तरफ विंटर कब होगा? जब सूरज की किरणें साउथ में ज़्यादा पड़ेंगी। देखो आप, नॉर्थ में सूरज की किरणें कम हैं, साउथ में सूरज की किरणें ज़्यादा हैं। ये आपको दिख रहा है? थोड़ा बड़ा करके दिखाऊं। सूरज की किरणें नॉर्थ में कम पड़ रही है तो इसी तरह इसीलिए यहाँ पे अंधेरा है। साउथ में ज़्यादा पड़ रही है तो इसलिए यहाँ पे अंधेरा नहीं है। तो इस कारण से जो विंटर का महीना होगा नदर्न हेमिस्फीयर में वो ठंडा होगा। और कब आता है? नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी। तो विंटर सोलिसिट एक नाम पड़ता है बाईस दिसंबर को। इस दिन क्या होता है कि दिन सबसे छोटा होता है, ठीक है। और एक होता है हमारा समर सोलिसिट, वो इक्कीस। आपने ध्यान दिया होगा कि बोलते हैं कि मई जून के महीने में दिन बड़े हो जाते हैं, तो विंटर सोलिसिट इक्कीस जून को पड़ता है। इस दिन हमारा दिन सबसे बड़ा होता है, ठीक है। और गर्मी कहाँ होगी? नदर्न हेमिस्फीयर में होती है ना मई जून के महीने में। देखो इंडिया में भी गर्मी होती है क्योंकि इंडिया नदर्न है, नदर्न हेमिस्फीयर में। और विंटर सर्दी होगी सदर्न हेमिस्फीयर में। लेकिन हम ऑस्ट्रेलिया में चले जाएं तो मई और जून के महीने में सर्दी पड़ रही होगी वहाँ पे, ठीक है। इतना समझ में आया बच्चों? ओके, ठीक है, अच्छी बात है। इसको भी मिटा देते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि विंटर का महीना क्यों आता है? क्योंकि उस दिन सूरज की किरणें कम पड़ती हैं। सर्दियाँ इसलिए तो आती हैं भाई, सूरज की किरणें कम पड़ रही हैं तो सर्दी आ गई हैं। लेकिन ये केवल नदर्न हेमिस्फीयर में, ये हमारे यहाँ पे ऐसा होता है। विंटर इन नदर्न हेमिस्फीयर, जब सूरज की किरणें नॉर्थ पोल पर कम पड़ेंगी। लेकिन सूरज की किरणें साउथ पोल पर ज़्यादा पड़ रही हैं। साउथ पोल पे हम ऑस्ट्रेलिया के एग्जाम्पल लेके चलते हैं। तो ऑस्ट्रेलिया में जो जनवरी फरवरी के महीने हैं उसमें गर्मी पड़ेगी, समर इन सदर्न हेमिस्फीयर, ठीक है। तो इतना समझा कि इंडिया में और थोड़ा ऑस्ट्रेलिया में डिफरेंस मैंने बता दिया है कि कब सर्दी पड़ती है कब गर्मी पड़ती है। इक्विनॉक्स बता दिए। इक्विनॉक्स का मतलब होता है दिन और रात बराबर होना। ये साल में दो बार आता है, एक बार इक्कीस मार्च को आएगा, एक बार तेईस सितंबर को आएगा। इस दिन क्या होगा कि सूरज और पृथ्वी दोनों लगभग पास पास ही रहती हैं, ज़्यादा दूर नहीं रहती हैं। और बारह घंटे के लिए दिन होता है, बारह घंटे के लिए रात होती है। लेकिन जैसे ही पृथ्वी सूरज से दूर जाएगी, एलिप्टिकल है ना, तो पृथ्वी दो बार सूरज के पास आएगी और दो बार सूरज से दूर जाएगी। तो जैसे ही पृथ्वी सूरज से दूर जाती है तो उसको सॉलिसिट बोलती है। विंटर सॉलिसिट में क्या होता है, दिन सबसे छोटे होते हैं। ये कब पड़ता है? बाईस दिसंबर को पड़ता है। और समर सॉलिसिट में क्या होता है, दिन बहुत बड़े होते हैं, तो ये कब पड़ता है हमारा? इक्कीस जून को पड़ता है। अच्छा, समर सॉलिसिट और विंटर सॉलिसिट जो ब्रिटेन है ना, ब्रिटेन आता है नॉर्थ पोल में, तो ये सब जब चीज़ें बन रही थी तो ब्रिटेन के टाइम पे बन रही थी, तो उन्होंने जो सॉलिसिट का नाम दे दिया वो अपने अकॉर्डिंग दे दिया। जैसे इक्कीस जून को इंग्लैंड में क्या होगा, गर्मी पड़ेगी, तो उन्होंने समर सॉलिसिट बोल दिया, क्योंकि नदर्न हेमिस्फीयर में समर होगी, गर्मी होगी। और बाईस दिसंबर को इंग्लैंड में सर्दी पड़ेगी, तो उन्होंने विंटर सॉलिसिट बोल दिया, क्योंकि सर्दियों में नदर्न हेमिस्फीयर नवंबर दिसंबर में आता है। लेकिन ये साउथ पोल पे एग्जैक्ट उल्टा हो जाती है सब चीज़ें। ठीक है, अब अगली ये वीडियो अपन यहीं ख़त्म कर रहे हैं। आगे वाली वीडियो में हम लोग और अच्छे से इन सब चीज़ों के बारे में जानेंगे। अभी वीडियो के लास्ट में आपको एक और वीडियो दिखाऊंगा, इसमें दिन और रात का इल्यूमिनेशन दिखाया गया है और बहुत अच्छे से पृथ्वी की रोटेशन समझाई गई है। Thank you. Video अगर पसंद आ रही हो तो आप लाइक दबा सकते हैं, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। अगर आपके दिमाग में कोई भी डाउट आ रहा हो तो आप पूछ सकते हैं, मैं सभी के आंसर दूंगा। और इसके अलावा अगर आपको लगता है कि और बहुत सारी मुझे फ़ोटो ऐड करना चाहिए आपको समझाने के लिए, तो वो भी बता दीजिए, मैं बहुत सारे फ़ोटो ऐड कर दूँगा। ठीक है, तब तक के लिए यहाँ पे अर्थ का रिवॉल्यूशन समझाया है सूरज के चारों तरफ, और अर्थ अपने एक्सिस पर भी रोटेट कर रही है। देखो आप वीडियो में अच्छे से देखो, अर्थ अपने एक्सिस पर रोटेट कर रही है प्लस सूरज के चारों तरफ रिवॉल्व कर रही है, जिसको रिवॉल्यूशन बोलेंगे। इस वाली वीडियो में हम देखेंगे इल्यूमिनेशन, सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन, जो हमने थ्योरी में देखा था। देख रहे हो सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन, यहाँ पे दिन है, ये घूम रही है पृथ्वी, यहाँ पे रात आ गई। इंडिया में अभी शाम हो रही है। ये देखो पृथ्वी वेस्ट टू ईस्ट डायरेक्शन में घूमती है, तो सबसे पहले सूरज की किरणें कहाँ पड़ेंगी? ईस्ट में पड़ेंगी, उसके बाद वेस्ट में पड़ेंगी। तो इस तरीके से <clears throat> India में सबसे पहले सूरज की किरणें पड़ती हैं अरुणाचल प्रदेश में, उसके बाद में आती हैं द्वारका में। ओके।